Hello dear student, good afternoon. This video is for class 12 uh, subject EVS. Uh, जो हमारा टॉपिक है आज का ट्रीटमेंट ऑफ waste water. ये पहले भी uh, कल के वीडियो में भी आप लोगों को बोला था कि ट्रीटमेंट ऑफ waste water कैसे करना चाहिए। इससे तो पहले हमने ये बोला था कि वाटर हमारे लिए कितना यूज़फुल है। फिर उसमें कल हमने आप लोगों को ट्रीटमेंट ऑफ waste water में प्रिलिमिनरी ट्रीटमेंट बोला था। आज वही सेम चीज़ें हैं, प्राइमरी ट्रीटमेंट है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट है एंड टर्शरी ट्रीटमेंट है। इन तीनों ट्रीटमेंट की वजह से हम जो गंदगी पानी है हमारे पास, जो ख़ासकर हमारे सीवेज के जो हाउस होल्ड है, डोमेस्टिक सीवेजेस के पानी है, इंडस्ट्रियल जो waste water है, उन सबको कैसे ट्रीट किया जाता है, कैसे प्योरीफाई किया जाता है, वो सारा प्रोसेस हम यहाँ पे आप लोगों को समझाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास है फ़िज़िकल ट्रीटमेंट। फ़िज़िकल ट्रीटमेंट यानी जिसको हम प्राइमरी ट्रीटमेंट भी कहा जाता है, ठीक है। प्राइमरी ट्रीटमेंट यानी जिसको हम फ़िज़िकल ट्रीटमेंट भी कहा जाता है। उसमें तीन प्रोसेस की वजह से हम तीन प्रोसेस करके हम वहाँ से waste water को प्योरीफाई कर सकता है। सबसे पहले जो है वो स्क्रीनिंग करते हैं वहाँ पे। स्क्रीनिंग ये है कि जितने सारे डेड एनिमल और प्लांटेशन के जितने सारे वेस्ट हैं, जितने सारे सॉलिड वेस्ट हैं, लॉग जितने सारे हैं, उन सभी को सेटल डाउन कराते हैं। बहुत सारे ऐसे ख़ासकर dead animal and dead plant के जितने सारे पार्टिकल्स हैं, स्क्रीनिंग के थ्रू जो फ्लोटिंग होते हैं उन्हें सेटल डाउन कराने का काम करता है स्क्रीनिंग में, ठीक है। फिर इसके बाद ग्रिट चैम्बर है। ग्रिट चैम्बर में क्या होता है कि जितने सारे ख़ासकर ग्रिट चैम्बर में पानी की स्पीड को, वेलोसिटी को कम कर देता है। कम करने की वजह से वहाँ से क्या हो जाएगा, वेलोसिटी को जितना लेस कराएंगे तो जितने सारे ख़ासकर उसके साथ पार्टिकल्स है, फ्लोटिंग पार्टिकल्स है या जितने सारे सॉलिड वेस्ट है, वो सेटल डाउन हो जाएगा नीचे की ओर। ये वाले करते हैं ग्रिट चैम्बर में। तीसरे में हम क्या करते हैं कि स्किमिंग टैंक। स्किमिंग टैंक ये है कि जितने सारे ख़ासकर फेट फेटी चीज़ें हैं, ख़ासकर वैक्स है, ऑयली चीज़ें हैं, उन सभी ख़ासकर ऑयली चीज़ों को हम वाटर से सेपरेट कराने का काम करते हैं। इससे क्या करते हैं कि इस तीसरे प्रोसेस में हम नीचे से कुछ ऐसे मशीनरी से बबल रिलीज़ कराते हैं ऊपर की ओर, जिसकी वजह से क्या हो जाता है कि वाटर और ऑयली चीज़ें एकदम से हमें सेपरेट हो जाएगा, वहाँ से एकदम से पता चल जाता है और बबल के थ्रू हम उस चीज़ को रिलीज़ कर सकते हैं, सेपरेट कर सकता है, ठीक है। और ये था हमारे पास फ़िज़िकल ट्रीटमेंट प्राइमरी ट्रीटमेंट में। दूसरा है कि प्राइमरी ट्रीटमेंट में केमिकल ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं। एक है फ़िज़िकल ट्रीटमेंट जिसमें स्क्रीनिंग, ग्रिड चैम्बर और स्किमिंग टैंक। दूसरा है इसके अंदर केमिकल ट्रीटमेंट। केमिकल ट्रीटमेंट को हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, यानी सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन हम ज्योग्राफी में भी, ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं कि किस तरह ख़ासकर जितने सारे सॉइल पार्टिकल्स हैं, जितने सारे ख़ासकर सॉलिड वेस्ट हैं, अब यहाँ पे हमें सेडिमेंटेशन सॉलिड वेस्ट को कराना है, जिन्हें क्लेरिफिकेशन भी कहा जाता है। उसमें केमिकल्स के इस्तेमाल, जैसे कि एलियम है, एलियम के इस्तेमाल करके हम उस चीज़ को सेटल डाउन कराने का काम करता है सारे सॉलिड वेस्ट को, ठीक है। दूसरा कोगुलेशन है, यानी जितने कोलाइडल पार्टिकल्स हैं उन कोलाइडल पार्टिकल्स में हम क्या कराते हैं, कोलाइडल पार्टिकल्स को रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। उनमें रिमूव कराने के लिए हम जैसे कि पहले फ्लॉक बनाते हैं, केमिकल एजेंट के थ्रू उन्हें फ्लॉक्स बनाते हैं। फ्लॉक्स बनाने के बाद वो फ्लॉक्स बनाने के बाद इनसॉल्युबल हो जाता है, इनसॉल्युबल क्योंकि कोलाइडल फ्लॉक इनसॉल्युबल है, कोलाइडल पार्टिकल्स पहले अगर सॉल्युबल हो तो वो इनसॉल्युबल में चेंज करते हैं हम केमिकल एजेंट के द्वारा फ्लॉक बनाते हैं। फिर इसके बाद वो सेटल डाउन होने के बाद वहाँ से हम आसानी से सेपरेट कर सकता हैं। फिल्ट्रेशन प्रोसेस आप लोगों को समझाने की इतना ज़रूरत नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट एजेंट से हम फ़िल्टर कर सकते हैं चीज़ों को, अलग अलग तरीके से हम फिल्ट्रेशन करके भी वहाँ से ख़ासकर वेस्ट जितने सारे हैं उन सभी को उस वाटर से प्यूरिफाई करके वो वाटर प्यूरिफाई कर सकता है। ये था हमारे पास प्राइमरी ट्रीटमेंट। दूसरा हमारे पास सेकेंडरी ट्रीटमेंट। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हम अलग अलग तरीके से और जैसे कि हमारे पास सेकेंडरी ट्रीटमेंट दो तरीके के होते हैं, जिन्हें बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो तरीके के ट्रीटमेंट होता है, एक होता है एरोबिक ट्रीटमेंट, दूसरा है इन एरोबिक ट्रीटमेंट। एन एरोबिक ट्रीटमेंट है, ठीक है, not in aerobic, anaerobic treatment है। एरोबिक ट्रीटमेंट में वो बैक्टीरिया को इस्तेमाल किया जाता है जो ऑक्सीजन का यूज़ करेगा, ठीक है। उस बैक्टीरिया को यूज़ किया जाता है जो ऑक्सीजन का यूज़ करके ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कराने का काम करता है, ठीक है। एरोबिक ट्रीटमेंट में बैक्टीरिया को जो खासकर ऑक्सीजन को यूज़ करके ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कराने का काम करता है उसे हम बोलते हैं एन, एन उसे हम बोलते हैं एरोबिक ट्रीटमेंट, ठीक है। एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस, यही एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस भी यही है कि इसमें हम बहुत सारे सॉलिड वेस्ट को खासकर डिफरेंट डिफरेंट बैक्टीरिया का यूज़ करके सेटल डाउन कराते हैं। ट्रिकलिंग फ़िल्टर, ट्रिकलिंग फ़िल्टर ये है कि जितने सारे स्टोन बेड्स हैं नीचे पानी के अंदर स्टोन बेड्स होते हैं, उनके अंदर बैक्टीरिया रख के हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को रख के वहाँ से उन माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा हम उन सारे सॉलिड वेस्ट को डिकम्पोज कराने का काम करता है। ख़ासकर ये जो एरोबिक ट्रीटमेंट है या जितने सारे हैं ये ख़ासकर जो हाउस होल्ड से निकलते हैं या दूसरे वेस्ट से निकलते हैं, उनके लिए six to three to six hour अभी भी रखेंगे, तब भी रखेंगे तो वो प्योरीफाई हो जाता है। लेकिन इंडस्ट्रियल जो एफ्लुएंट है, वेस्ट है, उसके लिए कम से कम सिक्स टू ट्वेल्व आवर वो बैक्टीरिया रखना पड़ता है, तब जाके वो उस चीज़ों को प्योरीफाई कर पाता है। दूसरा है anaerobic treatment. Anaerobic treatment simple सी बात है, बिना बैक्टीरिया जो वो बैक्टीरिया जो बिना ऑक्सीजन को यूज़ करके इनऑर्गेनिक कंपाउंड जितने सारे हैं, ऑर्गेनिक जितने सारे खासकर मैटर है, उस सारे ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कराने का काम करता है एनारोबिक बैक्टीरिया, एनारोबिक ट्रीटमेंट कहा जाता है इसे। तीसरा हमारे पास है टर्शरी ट्रीटमेंट, जिसे एडवांस बायोलॉजिकल और केमिकल ट्रीटमेंट भी कहा जाता है। ठीक है, इसमें अलग अलग तरीके से हम जितने सारे waste water है उनको प्यूरिफाई कराने का काम करता है, जिसमें हमने प्रेसिपिटेशन का और नाइट्रोजन स्ट्रिपिंग का, क्लोरिनेशन का, यूवी लाइट का, ओजोन का भी इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, प्रेसिपिटेशन में ये है कि भाई प्राइमरी जितने सारे एफ्लुएंट है, जितने सारे ख़ासकर गंदगी है, उनमें प्रेसिपिटेशन में कैल्शियम ऑक्साइड को ऐड कराते हैं हम। कैल्शियम ऑक्साइड को कैल्शियम ऑक्साइड को ऐड कराता है फॉस्फोरस के साथ, रिएक्ट कराता है। ठीक है, रिएक्ट कराता है फॉस्फोरस के साथ। जो ही हम कैल्शियम ऑक्साइड को ऐड करेंगे, अगर नाइट्रोजन में नाइट्रोजन में या दूसरा खासकर फॉस्फोरस में कैल्शियम ऑक्साइड को ऐड करेंगे तो वहाँ पे लाइम्ड रिएक्ट करेगा फॉस्फोरस जो इनसॉल्युबल है। ठीक है, बाद में वो कैल्शियम फॉस्फेट बनता है। ठीक है, वो क्या बोलता है, कैल्शियम ऑक्साइड से कैल्शियम फॉस्फेट बनता है जो इनसॉल्युबल है। इनसॉल्युबल से हम इजीली उस चीज़ को सेपरेट कर सकता है। नाइट्रोजन स्ट्रिपिंग नाइट्रोजन स्ट्रिपिंग ये कि बहुत सारे ऐसे ख़ासकर इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट होते हैं, वेस्ट होते हैं, जिनमें नाइट्रोजन, नाइट्रेट, अमोनिया जैसे बहुत सारी चीज़ें शामिल होता है। अमोनिया बहुत ज़्यादा ख़ासकर यूट्रोफिकेशन का काम कराता है, toxic creation toxic compound create कराने का काम करता है, तो उसको हटाना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें हम नाइट्रोजन को दूसरे ख़ासकर एलिमेंट के साथ रिएक्ट करके अमोनिया को वहाँ से हटाते हैं। क्लोरिनेशन के थ्रू भी हम ख़ासकर क्या कर सकते हैं, सॉलिड वेस्ट को अलग कर सकते हैं, वहाँ से वाटर को प्योर कर सकते हैं, waste water को अलग करके। यूवी लाइट, यूवी जितने रे हैं, यानी यूवी लाइट, यूवी लाइट ऐसा लाइट है ख़ासकर जो वाटर के अंदर जितने सारे <clears throat> ख़ासकर मरीन ऑर्गेनिज्म है उनको वो इफ़ेक्ट नहीं करते हैं। तो यूवी लाइट को भी हम इस्तेमाल करके वहाँ से जितने सारे सॉलिड, जितने सारे वेस्ट है, जितने सारे गंदगी है, उनको डिकम्पोज कराने का काम करते हैं। साथ साथ में ओजोन का भी हम इस्तेमाल करके डिकम्पोजिशन का काम कराता है। सो ये तीन हमारे पास ट्रीटमेंट था, ख़ासकर।
Primary treatment, secondary treatment and the tertiary treatment. इन तीनों ट्रीटमेंट की वजह से, इन तीनों ट्रीटमेंट को यूज़ करके हम waste water को प्यूरिफाई कराने का काम करता है। होप आप लोगों को समझ आया होगा, जो समझ नहीं आया है आप लोगों तो हमें पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.